मिनी लंदन मैकलुस्कीगंज प्रकृति की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार। आइए अपने यादगार लम्हों को बिताइए ड्रीम डेस्टिनेशन में। राजधानी रांची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गोला में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए आजसू को बाहरी लोगों का समर्थन से झारखंड को लूटने का आरोप लगाया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि आजसू ने स्थानीय लोगों की बजाय बाहरी लोगों का साथ दिया है।
डबल इंजन की सरकार जब थी, पिछला सरकार में जहां हमारे ये लोग भी नेता थे, जो आजसू पार्टी का केला छाप लोग भी मंत्री संतरी बन करके बैठा हुआ था, उस समय से लेके आज तक 11 उपचुनाव हुए हैं 2015 से लेके आज तक। डबल इंजन की सरकार में भी उपचुनाव हुआ, अभी वर्तमान हमारी सरकार में भी 4 उपचुनाव हुए हैं और इन 11 उपचुनाव में 10 उपचुनाव हम लोग जीते हैं, एक चुनाव खाली वो लोग जीत पाया है और वो भी गोड्डा का उपचुनाव जीता है। और इस बार पूरा दावे के साथ मैं आपको कहता हूं, अभी तो हम पहला बार आज इस चुनावी सभा में आए हैं, मैं आपको 200% कह देता हूं, आप लोग लिख लीजिए कि इस बार बजरंग महतो भारी से भारी मतों से जीत के जाए। आज ये ठेकेदारों का पार्टी, व्यापारियों का पार्टी, शोषण करने वाला आदिवासियों पर, दलितों पर, पिछड़ों पर, आज इस राज्य के ओबीसी समुदाय के लोग, अलग राज्य जब हुआ था तो यहां के ओबीसी को 27% का आरक्षण मिलता था, लेकिन यही बेईमानों ने और यही के जमात की सरकार ने, जहां आज सुसमर्थित सरकार थी, इन लोगों ने 27% का आरक्षण काट करके 14% कर दिया।
और ये लोग सर ओबीसी को आरक्षण की मांग करते हैं। इनको दिखाने का दांत कुछ और है, खाने का दांत कुछ और है, हम आपको बता देते हैं। ये लोग इस तरीके से आपके बगल में आके खड़ा हो जाएगा, भाई गोतिया चाचा काका मामा बोल करके आपको बेवकूफ बनाने का कोशिश करेगा। हम लोग तो बहुत करीब से इन लोगों को समझ देखते हैं। हम तो बोलते हैं ये राज का विकास क्यों नहीं हुआ 20 सालों में। राज अलग करके तो झारखंड मुक्ति मोर्चा आदरणीय दिसोम गुरु शिबू सोरेन ने दे दिया, क्यों नहीं हुआ? क्या शिबू सोरेन सरकार चलाता था कि हेमंत सोरेन सरकार चलाता था? 30 साल 40 साल में ना जाने कितने लोग, विनोद बिहारी महतो से निर्मल महतो जी से लेकर के अनेक लोग इस राज के लिए शहीद हो गए। 30 साल 40 साल के बाद जब राज अलग हुआ, लेकिन राज बनने के बाद तो सत्ता उन लोग को मिल गया जो इस राज का घोर विरोधी था, और उन्हीं घोर विरोधी लोगों के साथ हमारे आजसू के लोग जाकर के चिपक गया और अपने आप को अलग राज के आंदोलनकारी दल कहता है। और एन के एन प्रकार सत्ता का सुख भोगने के लिए एक दो एमएलए जिताकर सरकार को ब्लैकमेल करने का काम करता है। यहां का बताइए, यहां का कोयला का काम सबसे अधिक कौन करता है? यहां पर सड़क रोड का ठेका कौन सबसे अधिक लेता है? तो पता चलेगा यहां का जो हमारे आजसू के लोग हैं वही लोग लेता है। हम लोग को ना ठेका टेंडर नहीं आता। हम लोग के यहाँ, हम लोग तो आदिवासी, दलित, पिछड़ा, अल्पसंख्यक का मदद करता है।
जब टूटती है आस, जब थकती है सांस, जब रूठते हैं अपने, मुंह मोड़ता है जमाना, जब अंगड़ाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिट निशान। देखिए मेरे साथ संघर्ष की दास्तां।